वर्दी गर्मी के साथ मंडला जले की निवास तहसील में फीशन जल संकट के हालात है हालात ये है कि यन्हा के ग्रामिनों जर्या का पानी पीने को मजबूर हैं तो कही कीचर्योग पानी पीने को मजबूर हैं ग्रामीनों को बूंद बूंद पानी के लिए कुमे में उतर कर जान जोखिन में डालनी पड़ती है कुछ ऐसे ही हालाद ग्राम पोंडी के है यन्हा के ग्रामीनों को कुमे से मिलने वाला कीचर युक पानी पीना पड़ रहा है राम पंचायत और जन्प्रतिनिधियों से अनेकों शिकायतों के बाद रामीनों को पीने का पानी मयस्सर नहीं राम पॉंडी में कुए वह हैंड़पंप तो हैं परंतु अधिकांश कुए रख रखाव के अभाव में बेकार हो गए तो हैंड़पंप पानी उगने में नाकाम है ले देकर बचा एक कुआ है और वह भी गंदगी से सराबोर जिसका कीचर योग पानी पीने को रामीन मजबूर है एक मात्र इस कुए की साफ़ सफाई के लिए भी ग्रामीन पंचायत और जन्प्रतिनिधियों से बोल कर ठक गए पर किसी का ध्यान नहीं अब ग्रामीन ने जन्सहयोग से इस कुए की साफ़ सफाई का वीरा उठाया है ग्रामीन कहते हैं कि यहां नजल योजना भी नहीं है जबकि स्टाप्रेम तो है पर साफ़ सफाई के अभाव में वह भी किसी काम का नहीं एक मात्र कुए से पीने का पानी लेने के लिए ग्रामीनों को जद्दो जहेद करनी पड़ती है जिसके लिए उन्हें अलसुबह निकलना पड़ता है तब जाकर बमुश्किल पीने के लिए पानी मिल पाता है जहां ग्रामीन पानी को तरस रहे हैं वहीं पीएची विभाग व्यवस्था बनाने की बात कह रहा है गोर्तलब है कि उप्तक्षेत्र जिले के सांसद्व पूर्व केंद्रिया मंत्री फगन सिंध कोस्ते का रहक्षेत्र होते हुए उनके अनुज विधायक रामप्यारे कोस्ते का विधानसभाक्षेत्र है निवास से रोहित चौकसे की रिपोर्ट